I am Vijay Kumar, मेरा चैनल Let's Understand Concepts लेक्चर समझाए, सब्सक्राइब करें, बेल एकन पर प्रेस करें ताकि आपको लेक्चर के सीक्फिंस में नोटिफिकेशन मिलते रहें इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे, अमयलोडोसिस की क्लासिफिकेशन कितने टाइप के अमयलोड होते हैं और कौन-कौन से ओर्गन्स पर जमते हैं, इससे पिछले लेक्चर में अमयलोड की मैंने पूरी इस्ट्री आपको बता दी, स्ट्रक्चर बता दी है, कॉम्पोजिशन बता दी, लैब में कैसे जाचे हो, सब कुछ मैं आपको बता चुका हूँ चलिए, टाइपस ओफ अमयलोड, मैं बता देता हूँ, चाल टाइपस के अमयलोड होते हैं, A-L टाइप, A-A टाइप, A-Beta टाइप, T-T-R टाइप अमयलोड, उससे पहले आपको यह बताना जरूरी है, कि अमयलोड डोसिस की क्लासिफिकेशन है क्या, जनरलाइजड और अगर पूरी बोडी में अमयलोड जम रहा है, तो उसे बोलेंगे हम जनरलाइजड यह सिस्टमिक अमयलोड डोसिस, अगर किसी एक ही टिशू के अंदर जम रहा है, इसी एक ही ओर्गन के अंदर जम रहा है, तो लोकेलाइजड, जनरलाइजड की तीन कैटेगरी है, से बच्चों के अंदर आते हैं जो मिस फोल्डिंग के प्रोन होते हैं और उनおお के अंदर फिब्र लार प्रोटीन depends जैंज हो जाते जिसके बाद वह टिपोजट होना शूरू करते हैं वह चौड़ी आप फेमिलियल मैंने बता दिया genetically narrated primary और secondary primary के अंदर AL type जमता है secondary के अंदर AA type जमता है primary tongue GIT skin मतलब पूरी elementary कनाल तो आ गई हाँ tongue and GIT में skin और hurt और kidney ये दो आपको बड़े organ याद रखने होंगे hurt और kidney और इधर आ जाईए kidney देखिए इसमें भी है liver spleen lymph node lymph node जहाँ B.O.T. cells mature होते हैं spleen जहाँ R.B.C.s मरते हैं और liver जो spleen से connected है तो आप ये देख लीजे कि ये तीनों जंग हैं जो lymphoid organs माने जाते हैं वहाँ अगर amyloid जमे तो वो AA type का amyloid जमेगा जिस process को हम बोलेंगे secondary amyloid doses kidney के अंदर दोनों AL type amyloid भी जमेगा AA type amyloid भी जमेगा kidney दोनों के अंदर आती है primary और secondary दोनों के अंदर G.I.T. tongue और skin के अंदर और heart के अंदर जमे तो primary amyloid doses है अब AA type के बारे में बताना जरूरी है आपको L4 light light chain जब amyloid के धागे मैंने पिछले लेक्चर में आपको बता दिया था यह amyloid protein है indefinite length का non branching filaments of indefinite length पिछले लेक्चर में आपको बता चुका हूँ तो जो non branching indefinite length की filaments है मतलब छोटी बड़ी आपस में branch नहीं कर रही light है बड़ी molecular weight इंका बड़ा light है बहुत हलकी filaments है यह बहुत हलकी fibrils है इन तीन बिमारियों के अंदर जो की तीनो blood से related है तीन बिमारियों के अंदर patient को AL type का amyloid जमेगा और वो भी कहां पे primary organs में जो मैं आपको बता चुका हूँ यह रहे हैं मैं रहे primary organs इनके अंदर जमेगा AL type का जब यह तीन related disorders होंगे plasma cells defected है immunoglobulin Ig, Ig protein अगर blood के अंदर defected है, B cells dyscariasis, B lymphocytes के अंदर abnormality है, तो आप मान सकते हैं होल में, hematological अगर patient को कोई problem है तो blood के primary organs के उपर AL type का amyloid जमेगा ही जमेगा दूसरी दरफ चलते हैं inflammation, वो भी chronic वाली TB, bronchitis, inflammation CIDS, chronic inflammatory bowel disease है CIBD है syphilis ऐसे-ऐसी chronic SLEB है, systemic lupus erythematosis ऐसे-ऐसी chronic inflammation अगर patient को है, जो कि मैं आपको आगे lectures में पढ़ाऊंगा, chronic inflammation inflammation की unit में तो उस patient के secondary organs पे AA type का amyloid जमेगा, secondary organs बता चुका हूँ ये lymphoid organs और kidney तो दोनों में mixture जमेगा, ALB और AAB, अब तीसरी जगे आजएए आप brain के अंदर अगर injury हुई है, cerebral lesions है cerebral को चोट पोची है तो fibrosis के साथ-साथ amyloid fiber भी जमेंगे A-beta type के amyloid fiber जमते हैं, cerebral lesions के अंदर TTR पे आजएए आप trans-thiretinis की full form है poly nephropathies के patient के अंदर TTR type amyloid doses होती है TTR type का amyloid जमता है poly nephropathies मतलब kidney की वज़े से kidney खराब होने की वज़े से जितनी भी disease हुई hypertension हुई कोई अदर disease हुई proteinuria हुआ nephropathies की वज़े से जितनी भी साथ में disease associated हुई उन patients के अंदर TTR type का amyloid जमता है senile cardiac amyloidosis मैंने आलिक रखा है senile का मतलब होता है old cardiac मतलब hurt amyloidosis मतलब amyloid का जमना बूडे आदमियों में hurt के अंदर जब amyloid जमेगा तो वो TTR type का amyloid जमेगा 4 type के amyloid थे मैंने आपको 4 के बारे में बता दिया है AL, AA, A, B, TTR type classification मैंने आपको बता दिया है कि primary के अंदर अगर primary amyloidosis हो रही है तो TIT, Tung skin, hurt और kidney के अंदर वो जमेगा secondary मैंने आपको बता दिया lymphoid organs, liver, spleen, lymph nodes के अंदर जमे तो वो AA type का जमेगा क्यों जमेगा? chronic inflammation की वज़े से जमेगा hematological problem है तो ये वाले जमेगे hurt के उपर अगर old age है तो TTR type का जमेगा kidneys के उपर मैंने बता दिया आपको AA, beta दोनों टाइप के जमेगे अब ये कैसे जमते हैं kidney के अंदर, liver के अंदर spleen के अंदर, hurt के अंदर वो मैं आपको अगले lecture में बताऊंगा effects on major organs कैसे जमते हैं और वहाँ जम के वो क्या effect करेंगे organs के उपर, तो thank you हुआ है